Hello 8th class, welcome to my YouTube channel. Today we will read HoneyDew Chapter 3rd, Glimpses Of The Past. First of all, we will understand that what is the meaning of this chapter. Glimpses, glimpses means होता है झलकियाँ, of past, past मतलब जो हमारा समय बीत चुका है, भूतकाल की झलकियाँ। ऑल्दो ये चैप्टर आपको हिस्ट्री का लगेगा, लेकिन ये चैप्टर हमारा ENGISH READER में है, तो आपको चैप्टर का मीनिंग क्लियर हो गया। अब हम देखेंगे ये इसमें बिफोर you read, इसमें जो बताया गया है वो 1757 टू 1857 की बातें बताई गई हैं। क्लियर? यहाँ हमारे देश के इतिहास में 1757 टू 1857 की कुछ झलकियाँ दिखाई जा रही हैं और ये जो इसमें पिक्चर्स दी हुई हैं और जो इसमें डायलॉग लिखे हुए हैं वो हमें ये समझने में मदद करेंगे कि कौन सी परिस्थितियाँ थीं जो 1857 की प्रथम स्वतंत्रता संग्राम का कारण बनी। What is the reason कि जो हमारी फर्स्ट वार हुई इंडिपेंडेंस डे की, इंडिपेंडेंस की 1857 में, उसके क्या कारण थे। Clear? The martyrs, martyrs means होता है शहीद। इसमें फर्स्ट पिक्चर में आपको कुछ लेजेंडरीज दिख रहे हैं हमें, लाल बहादुर शास्त्री, श्रीमती इंदिरा गांधी, पंडित जवाहरलाल नेहरू और सर कोकिला लता मंगेशकर। ये दिल्ली की एक तस्वीर है। देखो, at a function in Delhi, Delhi में एक फंक्शन हो रहा है और ये उस फंक्शन की एक तस्वीर है जिसमें लता मंगेशकर एक जो है सॉन्ग गा रही हैं। O my countryman let your eyes fill with tears, अपनी आँख में भर लो पानी, यानी कि वो कौन सा गाना गा रही हैं, ए मेरे वतन के लोगों जरा आँख में भर लो पानी, जो शहीद हुए हैं उनकी जरा याद करो कुर्बानी। क्लियर? तो ये सारा उसी का ही इन्होंने फर्स्ट पेज दिया हुआ है। इसके बाद हम, हम सेकंड पेज देखेंगे। इस सेकंड पेज में हमें बताया गया है companies, the companies conquest. Conquest मतलब होता है, अ, कंपनी की विजय। जो अंग्रेज हमारे देश में आकर के अपना कब्जा करते जा रहे थे ईस्ट इंडिया कंपनी की मदद से, ये आपने हिस्ट्री में पढ़ा हुआ है और अगर आपको डिटेल में जानना है तो आप अपने एसएसटी वाले टीचर से इसके बारे में अच्छे से डिटेल में जानकारी ले सकते हैं। उन्होंने किस तरीके से हमारे भारत देश पे कब्जा कर लिया था, व्यापार करने के लिए आए हुए थे ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना करके, और ये समय चला था 1757 टू 1849। क्लियर? अब देखिए, सबसे पहले उन्होंने ये आपको जो येलो कलर का मैप दिख रहा है, ये दिख रहा है कि पूरा ये इंडिया है हमारा, और जो पिंक कलर से दिख रहा है ये हमारा जो है किस तरीके से उन्होंने ब्रिटिश जो कंपनी आई थी, उन्होंने बिज़नेस अपना धीरे धीरे स्टार्ट करना शुरू कर दिया था। अब with the superior weapons the British East India Company was extending its power in eighteen century India. अठारहवीं शताब्दी में किस तरीके से जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी थी, वो अपने अच्छे हथियारों की मदद से अपने बिज़नेस को कैसे एक्सटेंड कर रही थी, फैलाती जा रही थी, शक्तियों को बढ़ा रही थी। इसके बाद हम नेक्स्ट पिक्चर में देखेंगे the Indian princess were short sighted. ये क्यों हो रहा था कि वो अपना व्यापार बढ़ाती जा रही थी? क्योंकि जो भारत के राजकुमार राजा लोग थे वो दूरदर्शी नहीं थे, शॉर्ट साइटेड थे। वो इस बात को नहीं समझ पा रहे थे कि ये धीरे धीरे जो अपना बिजनेस फैला रही है, धीरे धीरे ये हमारे ऊपर देश पे कब्जा कर लेंगी। कि भारतीय राजाओं से में उन्हें दूरदर्शिता की कमी थी और वह ये नहीं जान पा रहे थे कि ये राजा ज़्यादा शक्तिशाली हो रहा है, अंग्रेजी व्यापारियों को बुलाओ कि मतलब एक राजा को वो जो है अमीर करते जा रहे थे, बड़ा बनाते जा रहे थे उसकी मदद करके। तो ये नहीं समझ में आ रहा था कि वो क्या चाह रहे हैं, क्योंकि वो धीरे धीरे पूरे भारत पे कब्जा करने चाह रहे थे। तो उन्होंने कुछ राजाओं को अपने में जो है उनको बढ़ावा देना शुरू कर दिया, आप हमारे हिसाब से काम करेंगे तो हम आपको ये दिलवा देंगे, वो दिलवा देंगे, इस तरीके से। और help me to defeat him, और वो जो है मदद करने लग गए थे राजाओं की कि तुम उनको हराने में हमारी मदद करोगे तो हम तुम्हारी मदद कर देंगे। क्लियर। इसके बाद देखिए उन्होंने क्या किया, जो अंग्रेज आए हुए थे उन्होंने हमारे देश पे कब्जा करने के लिए झगड़ा स्टार्ट करवा दिया, लोगों में आपस में लड़ाइयाँ शुरू कर दी। इस तरह की लगातार लड़ाइयों से लोग तंग आ चुके थे। अब एक दूसरे से अपने आप को बढ़ावा देने के लिए, अपना आ, अपने राज्य का विस्तार करने के लिए, अपनी धन दौलत बढ़ाने के लिए वो दूसरे अपने देश के ही राजाओं पर जो है जुल्म कर रहे थे। भारत के राजा उनसे युद्ध कर रहे थे और इस तरीके से जो है आपस में ही हिंदुओं के जो आ, हमारे राजा थे वो आपस में झगड़ा करना शुरू कर दिए थे। और इससे क्या हुआ कि लड़ाइयों से जो है लोग तंग आ गए। अब इसके बाद देखिए क्या हुआ, विद्रोहियों ने ईस्ट इंडिया कंपनी की सहायता कर दी और जो हमारे देश के विद्रोही राजा थे उन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी की सहायता करने लग गए। क्योंकि क्यों? क्योंकि हम इसको हराने में वो उनकी हेल्प लेने लग गए ईस्ट इंडिया कंपनी की कि हम तुम्हारी हेल्प करेंगे, तुम तुम जो है इस राजा को हरा के उसका राज्य छीन लेना और हम यहाँ पे आके बिजनेस करेंगे। इस तरीके से जो है वो जो है उनसे लड़ते जा रहे थे। लेकिन जो दूसरे राजा थे जैसे हमारे टीपू सुल्तान थे।
और दूरदर्शी राजा थे हमारे टीपू सुल्तान, देखिए वो इस बात को समझ रहे थे और वो आखिर तक जो है इस चीज़ के लिए जब तक उनकी डेथ नहीं हो गई वो इस चीज़ के लिए बहादुरी के साथ लड़ते रहे। समझाने की कोशिश भी की उन्होंने कि नहीं कि हम तुम्हारे कब्जे में नहीं आएँगे, जो राजा उनको कि या तो हमारे कब्जे में आ जाओ या मर जा रहे थे जैसे, तो उन्होंने मरना मंजूर करा, लेकिन वो दूसरे राजाओं के कब्जे में नहीं आए। इसके बाद में कुछ जो थे कि no more thank God there is peace is no country in the country now, no more wars and no looting by thugs. अब वो आपस में बातचीत कर रहे हैं कि जो है हमारे देश में शांति होती जा रही है, कि राजा ही आपस में एक दूसरे से बात करते हुए कह रहे थे कि शांति हो रही है, कोई झगड़ा नहीं हो रहा है। क्यों नहीं हो रहा है कि how did Indians react to these conquest, जो जीत होती आई थी उस पर कैसे रिएक्ट कर रहे थे। It is God who sent the British. अब जो विद्रोही राजा थे वो इस चीज़ के लिए एग्री कर रहे थे कि हमारे जो आ, जो रहा इस तरह से जो है सब तरफ शांति फैलती जा रही है और हम कहीं पर भी कोई लूटपाट नहीं हो रही है, जबकि ऐसा कुछ नहीं था। आ, और ये क्यों हो रहा था? क्योंकि वो जो है जो विद्रोही थे आ, वो ब्रिटिश का सपोर्ट कर रहे थे। और भारतीयों ने इन विजय पर तो ये प्रतिक्रिया दे दी कि भगवान का शुक्र है, देश में शांति है, अब तो ना ना युद्ध हो रहे हैं, ना ही ठगों के आक्रमण। लेकिन भगवान ने ब्रिटिश को हमारे लिए भेजा, उनकी ये सोच थी ऐसी, हमारा भाग्य उनके साथ बंधा है, वो ये आपस में बातें कर रहे हैं। लेकिन जो दूसरी और कुछ और लोग भी थे, ये उन्होंने कहा कि गोरों ने या तो हमारे राजाओं को मार दिया या हमें गद्दी से उतार दिया है। कुछ राजा अच्छी नहीं थे किंतु फिर भी इस देश के थे। वो ये भारत के लोग ही जो थे वो ये कह रहे हैं कि माना राजा अच्छे नहीं थे लेकिन वो थे तो कम से कम हमारे देश के ही, हमारे पर आ, उनकी हुकूमत चल रही थी। अब तो बाहर के लोग आ गए हैं और वो विदेशी जो है हमारे देश के पर आकर के हमें गुलाम बनाते जा रहे हैं। इसके बाद देखेंगे हम अगला पेज, ब्रिटिश रूल, किस तरीके से जो है ब्रिटिश शासन हमारे देश के ऊपर होता जा रहा था। धार्मिक नेताओं ने छुआछूत और बाल विवाह पर उपदेश देने शुरू कर दिए। जो धार्मिक नेता थे उन्होंने कहना शुरू कर दिया कि छुआछूत, कोई किसी को छुएगा नहीं या बाल विवाह होना चाहिए, इस तरीके से। और उन्होंने कहा anyone who anyone who crosses the seas loses his religion, अगर कोई समुद्र को पार कर लेगा तो उसका धर्म भ्रष्ट हो जाएगा, इस तरीके की वो बातें करने लग गए। और इससे क्या हुआ, संसार के सभी दुखी, और उन्होंने ये बात भी कहनी शुरू कर दी कि All the miseries in the world is due to women कि इस देश में जो भी दुख के कारण हो रहे हैं वो सारे वुमेन के कारण हैं। और सच्चाई ये थी कि भारतीयों ने आत्मसम्मान को खो दिया था। भारतीय जो हैं अंग्रेज़ों के कंट्रोल में आते जा रहे थे और इन्होंने जो है अपना सेल्फ रेस्पेक्ट खो दिया था। वो उनकी गुलामी करने लग गए थे अंग्रेज़ों की कुछ लोग। और इससे क्या हो गया था कि जो हमारा देश था वो जो है अंग्रेज़ उनको डांटने लग गए थे हमारे देश के लोगों को और उन्हें उनसे गुलामों के जैसा बर्ताव कर रहे थे। अब इस तरीके से जो है हमारा देश धीरे धीरे गुलाम होता जा रहा था। और उनको भारतीयों को कहने लग गए थे कि ये लोग तो विश्वास के काबिल नहीं हैं और ये लोग तो true your honour but I am honest. Bharat के लोग ही अपने भारतीयों की बुराई सुनते थे, कहते थे हो सकता है आप ऐसा कह रहे हैं लेकिन मैं ऐसा नहीं हूँ, मैं एक ईमानदार इंसान हूँ। इसमें दिख रहा है इस पिक्चर में आपको हाथ जोड़े खड़ा हुआ है एक इंडियन। और लेकिन सच महाराज किंतु मैं ईमानदार हूँ, इस तरीके से वो कहने के बाद में व्यापारी होने के नाते ब्रिटिश अधिक लाभ चाहते थे। अब उनको तो सिर्फ क्या चाहिए था, बहुत ज़्यादा लाभ ही लाभ चाहिए था। और उन्होंने क्या किया कि बहुत ज़्यादा टैक्स लगा दिए, जिससे कि टैक्स से क्या होगा कि उनको बहुत ज़्यादा पैसा मिलेगा। तो वो व्यापारी थे, तो the British wanted quick profits, उनको बहुत जल्दी जल्दी जो है बहुत ज़्यादा फ़ायदा चाहिए था। तो इसके लिए उन्होंने क्या किया, लोगों पर, किसानों के ऊपर कर लगा दिए और उनको इतना मजबूर कर दिया कि उनके ऊपर करों का इतना बोझ डाल दिया टैक्स का कि उनको अपनी ज़मीनें उनको ब्रिटिश को देनी पड़ गई, अंग्रेज़ों को देनी पड़ गई। और ज़मीन भी ले ली और उनसे कहा जो फसल होती थी सारी सारी फसल भी ले जाते थे। अब जब फसल भी ले ली, ज़मीन भी ले ली, तो इससे क्या होगा, इसे तो ये समझ में आ रहा है ना। Still the British invented other methods to which gave them more profits. ज़मीनें भी ले ली, उनसे फसलें भी ले ली। इसके अलावा भी वो देखिए क्या करने लग गए कि उन्होंने ये शुरू कर दिया कि अगर कोई कुछ कहता था ना कि आपने हमारी ज़मीन भी ले ली और आपने हमारी फसलें भी ले जा रहे हैं, तो वो कहते थे अभी तुमने हमारा कर्ज नहीं चुकाया है। अंग्रेज कहते थे हमारे भारतीय किसानों से, अगर तुम इसे अगले सप्ताह तक नहीं चुकाते तो मैं तुम्हें जेल भेज दूंगा। अब जब आप किसानों की ज़मीन छिन गई, उनकी फसलें छिन गई, तो वो कहाँ से बेचारे पैसा देंगे। तो इस तरीके से उनके पास स्टारवेशन की प्रॉब्लम हो गई, भुखमरी हो गई, खाने के लिए अन्न का एक दाना नहीं था, ज़मीनें नहीं थी, और जब पैसे नहीं थे तो उनको जेल में डाल रहे थे, जेल में डाल के उनको कैदियों की तरह बहुत बुरा व्यवहार कर रहे थे। और देखिए the British policies ruined the expert artisans and their business. जो भी कलाकार आदमी थे, जो भी जिनकी कलाएं थी, चाहे वो कुम्हार हो या बुनकर हो या कोई पेंटर हो, उनकी कलाओं को भी वो उनसे छीनना उन्होंने स्टार्ट कर दिया कि उनको तो किसी तरीके से भी बस क्या था कि अपना लाभ करना था। और उन्होंने क्या किया कि भारत के उद्योगों को जितने भी छोटे छोटे बिजनेस थे ना, उनको रोकना शुरू कर दिया और कारीगरों को और उनके व्यवसाय को भी बर्बाद कर दिया। अब देखेंगे अगले पेज में हम राजा राम मोहन राय, ये 1772 से 1833 की बात है इसमें। देखिए बहुत ही हमारे देश के वो राजा राम मोहन राय एक बंगाल के बहुत ही विद्वान व्यक्ति थे। A learned man from Bengal understood what was wrong with the country. उनको ही समझ में आ रहा था कि अंग्रेज किस तरीके से हमारे देश को बर्बाद कर रहे हैं और देश के लोगों पर जुल्म ढा रहे हैं। तो उन्होंने क्या किया कि उनको ये समझ में आ गया कि हमारे देश के साथ गलत हो रहा था, तो उन्होंने कहा हमें अपने आप को निराश नहीं करना चाहिए, हमारी प्राचीन संस्कृति महान है और हम उच्चतर उपलब्धियों को पा सकते हैं। हमें देश में सर्वप्रथम पुनर्जागरण लाना होगा, हमें देश के लोगों को जागरूक करना होगा और हमें अपनी प्राचीन संस्कृति को जिंदा रखना होगा। वो आपस में देखो चर्चा कर रहे हैं, एंशिएंट कल्चर जो है हमारा वो महान है and we are capable of greater achievements, हम उपलब्धियों को पा सकते हैं। इस तरीके से वो बातचीत कर रहे हैं। और उसके बाद में देखेंगे अगले पेज में हम, ही टोल्ड his wife Uma. अब वो अपनी पत्नी से कहते हैं उमा से कि समझाने के लिए, जब उनको नहीं समझ में आ रहा होता है तो उनको समझाने के लिए कि किस तरीके से गाय का रंग अलग-अलग कलर की होती है गाय, लेकिन सब दूध जो देती है हमें वो किस तरीके से देती है, वाइट कलर का ही देती हैं। इसी तरीके से चाहे कोई भी राजा हो हमारा, चाहे हिंदू राजा हो या मुस्लिम राजा हो, सभी कुछ भी करेंगे वो अपने देश का ही कल्याण चाहेंगे, होगा तो हमारे भारत देश का ही भला। और उसी तरीके से जो प्रीचर होते हैं, टीचर होते हैं, प्रीचर होते हैं, उपदेशक होते हैं या अध्यापक होते हैं, वो चाहे किसी भी रिलीजन के हों, किसी भी धर्म के हों, कोई भी धर्म गुरु के अध्यापक हों, टीचर हों, वो कभी भी आपको गलत राह पर नहीं ले जाएंगे। वो हमेशा आपको सच्चाई की राह पर ले जाएंगे, चाहे वो हिंदू रिलीजन हो, चाहे मुस्लिम रिलीजन हो, चाहे क्रिश्चियन हो, चाहे कोई और धर्म हो। तो इस तरीके से वो अपनी पत्नी को ये बात समझाने की कोशिश कर रहे थे कि जो है इस तरीके से गुरुओं के विचार अलग-अलग हो सकते हैं, लेकिन प्रत्येक धर्म का सार एक ही है, हर कोई जो है भलाई का रास्ता ही बताता है। और जो राममोहन राय थे वो विज्ञान व आधुनिक ज्ञान से प्रभावित थे, वो अंधविश्वास में विश्वास नहीं करते थे। Knowledge should be practical and scientific. उनके हिसाब से जो ज्ञान जो होता है वो प्रैक्टिकल होना चाहिए और साइंटिफिक होना चाहिए।
और इसके अलावा उन्होंने कहा ज्ञान सदैव प्रायोगिक और वैज्ञानिक होना चाहिए। उन्होंने फिर इसके लिए क्या किया, लोगों को जागरूक करने के लिए ही started newspaper, but the suspicious British stopped them in 1823। लेकिन जो अंग्रेज़ थे उन्होंने 1823 में उनके न्यूज़पेपर को पर भी रोक लगा दी, क्योंकि इससे लोग जागरूक होने शुरू हो गए थे। अब उन्होंने क्या किया कि अब उन्होंने सोचा कि मुझे ये जानना होगा कि अंग्रेज़ इतने शक्तिशाली कैसे बन गए हैं। जो कल व्यापार करने आए थे वो आज की तारीख में भारत पे धीरे-धीरे कब्जा करते जा रहे हैं, तो मुझे समुद्र पार करके जाना होगा। He cross the seas and went to England to see what made the British powerful there. He told them कि ऐसे शक्तिशाली क्यों होते जा रहे हैं। और वहाँ पर उन्होंने कहा हमको आपको अपना शासक स्वीकार किया है और आपको भी हमें प्रजा स्वीकार करना चाहिए। उन्होंने अंग्रेज़ों से कहा कि हमने आपको जो अपना शासक मान लिया है तो आपको भी हमें अपनी प्रजा की तरह हमारे दुखों का और सुखों का ख्याल रखना चाहिए। उन्होंने अपनी बात की क्योंकि आपको एक राजा की अपनी प्रजा के प्रति जिम्मेदारियां का एहसास होना चाहिए। सब्जेक्ट कौन हो गया यहाँ पे, मतलब हम भारतीय। इसके बाद नेक्स्ट पेज देखेंगे हम ऑपरेशन। इसमें देखेंगे हम शोषण किस तरीके से 1765 से 1835 के बीच अंग्रेजों ने भारत के ऊपर जुल्म ढाए। But the British continue to oppress Indians. किस तरीके से अंग्रेजों ने भारतीयों का शोषण जारी रखा। 1818 में उन्होंने एक ऐसा कानून बनाया जिसके तहत बिना किसी मुकदमों के भारतीयों की को जेल में भेजा जाने लगा। They, the British had started to send the Indians in the prison, कि वो जेल में लोगों को डालना स्टार्ट कर दिए और उसमें कोई ट्रायल नहीं, कोई, कोई मतलब चेतावनी नहीं, कुछ नहीं, सीधा जेल में डालने लग गए। इस पूरे समय भारत में अंग्रेज अफसरों के वेतन बढ़ गए और उन्होंने इसके अलावा फिर क्या किया, इंडियंस को तो जेल में डालने लग गए और जितने भी उनके, वो थे अपने अफसर अंग्रेज़ों के, उनकी उन्होंने सैलरीज बढ़ा दी, उनका प्राइवेट बिजनेस खूब फैलने लग गया और हमारे जो भारत के लोग थे उनका उन्होंने सैलरी बहुत ही कम कर दी। और अठारह सौ उनतीस तक ब्रिटेन भारत में सात करोड़ मूल्य का अंग्रेजी माल निर्यात कर रहा था। ये देखिए कितनी पुरानी बात हो गई और उस समय सात करोड़ मूल्य का। By 1829 Britain was exporting British goods worth seven crore rupees to India. Clear हो रही है ना बात? अब देखिए इसके बाद the British prospered on the company's loot while Indian industries began to die. वो तो फल फूल रही थी ईस्ट इंडिया कंपनी और भारतीय लोग जो थी, भारतीय इंडस्ट्री जो थी वो बिल्कुल ख़त्म होनी स्टार्ट हो गई, उनका बिल्कुल कम, उनको जो है वो ख़त्म होती जा रही थी।
बढ़ती जा रही थी और उनका बिज़नेस बढ़ता जा रहा था। इंडियंस की जो इंडस्ट्रीज़ थी वो दम तोड़ रही थी और उनकी फल फूल रही थी। Governor General Bentinck reported back home. अब उसके बाद में जो गवर्नर जनरल बेंटिक थे उन्होंने इंग्लैंड वापस लौटकर बताया कि भारत के समतल मैदानों पर सूत काटने वालों की हड्डियाँ बिछी पड़ी हैं। जो हमारे देश के वीवर्स थे उनकी तो बहुत ही बुरी हालत कर दी उनके, क्योंकि जो हमारे देश के लोगों का अपना बिजनेस था वो छीन लिया था उन्होंने, और कच्चा माल सारा लेना उनसे और अपना सड़ा सड़ा माल भारत के लोगों को दे रहे थे। इसके बाद देखेंगे हम नेक्स्ट पेज, डिससेटिस्फैक्शन, किस तरीके से जो है लोगों के बीच में असंतोष हो गया। ये बात है 1835 टू 56, 1835 से 1856 की। Education in India was in Persian and Sanskrit in 1835। A Englishman named Macaulay suggest a change. अब उन्होंने सजेशन देने स्टार्ट किए कि भारत में शिक्षा फारसी या संस्कृत में दी जाती थी उस समय। तो 1835 में एक अंग्रेज विद्वान मैकाले ने एक परिवर्तन का सुझाव दिया कि हमें भारतीयों को अंग्रेजी माध्यम से शिक्षा देनी चाहिए, क्योंकि वो भारतीय संस्कृति को ख़त्म कर रहे थे। तो जो भारत की संस्कृति, संस्कृत भाषा और जो पर्सियन थी उसको ख़त्म करने के लिए उन्होंने कहा कि हमें भारतीयों को अंग्रेजी भाषा का ज्ञान देना होगा। इससे दूसरे लोग भी सहमत हो गए और इससे क्या हुआ कि उन्होंने एजुकेशन दे के जो इंडियंस थे उनको अपने यहाँ छोटी छोटी नौकरियाँ क्लर्क की देनी शुरू कर दी। अब लोगों को लगा कि चलो हमें भी जॉब मिलनी शुरू हो गई है, लेकिन उनको बहुत ही छोटी छोटी नौकरियाँ दे रहे थे और इसी से बुद्धिजीवियों की एक पीढ़ी का जन्म हुआ। अब देखिए ज्ञान कभी भी जो है वेस्ट नहीं जाता और अंग्रेजी ज्ञान भी होने लग गया था उनको, तो वो अंग्रेज़ों की भाषा भी समझने लग गए थे, जो हमारे देश के लोग अंग्रेजी को समझने लग गए थे। तो इस तरीके से उनको अंदर एक इंटेलिजेंसी का जो है गुण पैदा हो गया और उन्होंने समझ लिया था कि हमें अपने भाइयों को शिक्षित करना चाहिए, क्योंकि पहले वो समझ नहीं पा रहे थे कि लोग आपस में क्या बात करते हैं। तो उन्होंने कहा कि जब हम उनको शिक्षित कर देंगे आपस में एक दूसरे को तो उनकी आर्थिक स्थिति को सुधार में सुधार हो जाएगा। इसके लिए हमें अपना दुख ब्रिटिश संसद तक पहुंचाना होगा। इंडियंस हैव डिसाइडेड कि हमें जो है अपना जो भी प्रॉब्लम्स हैं वो हमें ब्रिटिश पार्लियामेंट तक पहुंचानी होंगी। अब इसके लिए उन्होंने क्या किया देखिए कि 1856 तक अंग्रेज़ों ने पूरे भारत पर कब्जा कर लिया। 1856 में पूरे भारत पर जब कब्जा कर लिया तो ये भारतीयों की ज़रूरत की चिंता बहुत कम करते थे। उनको भारतीयों की चिंता नहीं थी, उन्होंने तो अपना जो है विस्तार करना था। तो और हमारे राजा क्या थे, उनके हाथों के पपेट बन गए थे। पपेट मतलब कठपुतलियाँ। Our kings have become puppets and we have lost our old jobs. और हमारे जितने भी पुराने काम थे वो खोते जा रहे थे और हमारे राजा जो है उनके हाथों की कठपुतलियाँ बनते जा रहे थे। देखिए लोग आपस में बातचीत कर रहे हैं और हमारे पुराने व्यवसाय समाप्त हो चुके हैं, ज़मीन छिन गई है, हम अंग्रेज हमारे भाइयों का धर्म परिवर्तन करा रहे हैं, हिंदुओं का धर्म परिवर्तन करके कि आ, हमारा जो है धर्म को अपनाओ और तुम सिर्फ बातें करते हो, इन्हें बाहर निकालने के लिए कुछ करो। इस तरीके से वो आपस में बातें कर रहे हैं। इसके बाद में हम नेक्स्ट पेज देखेंगे, द स्पार्क्स, चिंगारी। स्पार्क मीन्स होता है चिंगारी। ये है बात हमारी अठारह छप्पन में, हालांकि उन्होंने कब्जा कर लिया था, लेकिन पचपन से लेके सत्तावन तक के बीच में एक आज़ादी की चिंगारी लोगों के बीच में आ चुकी थी। एजुकेटेड हो चुके थे लोग, तो उनको समझ में आ गया था कि अब हमें अंग्रेज़ों को यहाँ से खदेड़ना होगा, नहीं तो ये धीरे धीरे क्या करेंगे, हमारे देश पर कब्जा करके हमें बिल्कुल ही ज़्यादा हमारी हालत ख़राब कर देंगे। उन्होंने क्या किया था अंग्रेज़ों ने, करों ने किसानों को तबाह करना जारी रखा। बंगाल में संथाल, जिसकी भूमि नए भूमि कानून से छिन गई थी, जिन उन्होंने एक नया कानून बना दिया था जिसके तहत वो सारी जो है बंगाल की ज़मीन को हड़पते जा रहे थे और उससे लोग अब असंतुष्ट होना शुरू हो गए कि in 1855 they rose in rebellion and massacred Europeans and their supporters alike. कि उनका आपस में झगड़ा उन्होंने शुरू कर दिया कि उनको समझ में आ गया था कि हमारी ज़मीन को ये छीनते जा रहे हैं और यूरोपवासियों और उनके साथियों को मौत के घाट उतार दिया और उन्होंने अब उनसे युद्ध करना स्टार्ट कर दिया। इंडियंस ने देखिए युद्ध करते हुए दिखाई दे रहे हैं ना आपको पूरे में, ये झगड़ा करना स्टार्ट कर दिया। इसके बाद में discontent was brewing in the East India Company army too. अब विद्रोह की भावना ईस्ट इंडिया कंपनी की सेना में भी बढ़ रही थी, ईस्ट इंडिया कंपनी की सेना में भी बढ़ रही थी। गो, गोरों को अधिक पगार मिलती थी जबकि हमें थोड़ी सी पगार दी जाती है। जो उनकी कंपनी में शामिल हो गए थे लोग भारत के ही, उनको भी ये बात समझ में आने लगी कि एक ही पद होते हुए भी अंग्रेज़ों को तो सैलरी ज़्यादा दी जा रही है और हमें सैलरी कम दी जा रही है। कि देखिए यहाँ पे बात कर रहे हैं, the white soldiers gets huge pay mansions to live in servants और while we get a pittance and slow promotion, हमारे प्रमोशन भी नहीं हो रहे हैं। ये बात समझ में आने लगी। अब वो सोच रहे हैं we must drive out the अंग्रेज, और हमें अंग्रेज़ों को यहाँ से खदेड़ना होगा। समुद्र, और हमें समुद्र, अंग्रेज जो हैं हमसे समुद्र पार करने को कहते हैं, जो हमारे धर्म के खिलाफ है, क्योंकि ये टोपी वाले होते कौन है जो हमारे पुरम का नियम कानूनों को तोड़ दें।
इन पर अंग्रेज़ों को बाहर निकालना ही होगा। ये सब बात कर रहे हैं आपस में। और इसके बाद में देखिए उन्होंने क्या किया कि सिपाही मंगल पांडे ने रेजिमेंट के एक अधिकारी की हत्या कर दी और उन्हें फांसी पर चढ़ा दिया। Thousands of other sipahis revolted, they were stripped of their uniforms. और देखिए उसके बाद में उन्होंने जो है झगड़ा शुरू कर दिया। और our proud Brahmin soldiers to you know that the फिर उन्होंने बताना शुरू किया जो उनको बुलेट दी जाती थी झगड़ा करने के लिए सिपाहियों को, उस पर एक ग्रीस लगी होती है उसको खोलने के लिए और वो मुँह से खोला जाता था। तो उस पर क्या लगा हुआ था, उन्होंने बताया कि हज़ारों एक सिपाहियों ने भी बगावत कर दी। इससे क्या हुआ, उनकी वर्दी उतार ली गई, उन्हें यातनाएँ दी गई, जेल में डाल दिया गया। और कुछ अंग्रेज़ों ने भारतीय रिवाजों तथा मानसिकताओं को समझने का प्रयास किया। कुछ लोग अच्छे भी होते हैं जैसे हर जगह, तो उन्होंने कहा अरे बहादुर ब्राह्मण सैनिकों, उन्होंने ब्राह्मणों को बताया कि क्या तुम्हें पता है कि जो कारतूस तुम झगड़ने के लिए यूज़ कर रहे हो उसमें जो ग्रीस लगी होती है वो गाय के और सुअर के आ, फैट मतलब उनके जो उनका बसा होता है उसकी लगी हुई होती है चर्बी, और तुम उसे मुँह से छूते हो काटते हो तो तुम्हारे मुँह में जाता है गाय का मांस और सुअर का मांस। इस तरीके से तो वो तुम लोगों का धर्म भ्रष्ट कर रहे हैं। इससे वो लोग शॉक्ड हो गए। व्हाट, क्या the white man was deceived us too, कि अंग्रेज़ों ने तो हमारे साथ बहुत बड़ा धोखा किया है, डिसीव्ड कर रहे हैं। इस तरीके से अब लोगों को समझ में आ रहा था। शीघ्र ही एक गाँव, उन्होंने क्या एक काम किया कि दे उन्होंने अब एक गाँव ऐसे तो जा नहीं सकते थे, न्यूज़पेपर भी बंद हो चुका था, तो उन्होंने एक गाँव से दूसरे गाँव में रोटी भेजने लग गए। उस रोटी को जब खोलते थे ना तो उसमें एक पेपर लिखा हुआ होता था मैसेंजर, जैसे आप मैसेज करते हैं ना आजकल व्हाट्सएप फेसबुक पे, तो ऐसे ही मैसेज के थ्रू रोटियों के अंदर मैसेज रख के भेजने लग गए थे। रोटियाँ भेजी जाती थी और उन्हें बताया जाता था कि किस तरीके से उन्हें उनकी मदद, एक दूसरे की मदद आपस में एक दूसरे की मदद करनी चाहिए। और उन्होंने इसके लिए क्या किया था, एक उन्होंने सिंबल भी बना लिया था और बताते थे कि मेरे गाँव वाले आपकी मदद करेंगे। और उन्होंने कमल के फूल भारतीय सैनिकों में बांटने शुरू कर दिए। कि इससे क्या हुआ कि भारतीय फूल जब बांटे जाने लगे कि मतलब हमारी सेना जो है एक अलग हमारी पार्टी बननी स्टार्ट हो गई और लोगों ने देशभक्तों की सहायता और शरण दी। लोग अब देशभक्तों को और जो हमारे देश के लिए सहायता कर रहे थे हमारी, उनकी मदद करना स्टार्ट कर दी। अब इसके बाद देखेंगे हम रिवॉल्ट, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये 1857 की क्रांति, मैं इसमें एसएसटी में आपने पढ़ी हुई है। Then there was a violent outbreak at Meerut. Meerut में ये घटना हुई, एक उग्र विद्रोह हुआ, सिपाही दिल्ली पहुँच गए। देखिए कितना ज़्यादा मारकाट हो रही है, झगड़ा कर रहे हैं लोग। ये घटना कहाँ की है? मेरठ की। इसके बाद देखिए कैसे सिपाही मार्च टू दिल्ली दिल्ली के लिए मार्च करने लग गए। विद्रोह चारों तरफ़ फैलता जा रहा था और कई ज़मींदारों की भूमि ब्रिटिश नीतियों के कारण छीनी गई थी और वो अपने अब बहादुर शाह ज़फ़र से लोग फरियाद कर रहे हैं। और इसके बाद देखेंगे कि किस तरीके से जो है उनका विद्रोह फैलता जा रहा था और इस बात से कुपित थे कि अंग्रेज़ों का शासन जो है अब समाप्त होना चाहिए। और वो बता रहे हैं कि many landlord had lost their lands because of the British policies and they were sour. अब जो उनको छीन लिया गया है, उनके पास कुछ भी नहीं है, तो क्या आप हमारी मदद करेंगे? तो राजा कह रहे हैं हाँ हम आपकी मदद करेंगे। भारतीय राजाओं को भी अब थोड़ी थोड़ी समझ आ गई थी। अब इसके बाद में हम नेक्स्ट पेज देखेंगे, the fight for freedom. Freedom के लिए जो युद्ध हुआ, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पेज है, इसको बहुत ध्यान से पढ़िएगा कि many former rulers like Begum Hazrat Mahal of Lucknow were bitter. अब यहाँ पर जो रेफरेंस आ रहा है वो बेगम हजरत महल का है कि कई भूतपूर्व शासक जैसे लखनऊ की बेगम हजरत भी कुपित थे। गोरों ने मेरा राज्य छीन लिया है। अब उनको समझ में आ रहा था कि मेरा राज्य छीन लिया है, मैं भी विद्रोहियों के खिलाफ इस आंदोलन में शामिल होंगी और वो भी इसमें कूद पड़ी। और प्रसिद्ध नेता जैसे फैजाबाद के मौलवी अहमदुल्ला ने लोगों को बताया। देखिए यहाँ पे वो बता रहे हैं, मीटिंग हो रही है लोगों की, लीडर है मौलवी अहमदुल्ला ऑफ फैजाबाद। फैजाबाद की बात है ये कि मौलवी अहमदुल्ला ने लोगों को बताया, भाइयों जागो, अंग्रेज हमारे देश को बर्बाद कर रहे हैं। Rise brother rise, the Angrez is ruining our land. हमारी ज़मीन को, हमारे देश को बर्बाद कर रहे हैं। बरेली, कानपुर, इलाहाबाद, हर स्थान पर लोग इस तरीके से मीटिंग करने लगे। The people rose everywhere in Bareilly, Kanpur and Allahabad. लोग मीटिंग करने लग गए। और इसके बाद अजीमुल्ला खान ने तात्या टोपे से कहा, हमें इस स्वतंत्रता संग्राम में पेशवा नाना साहब को अपना नेता चुन लिया है, चुन लेना चाहिए। कि हमें किसको अपना नेता चुन लेना चाहिए? हमें नाना साहब को, क्योंकि देशभक्त अंग्रेज़ों पर टूट पड़े, उत्तर भारत में स्थायी युद्ध लड़े और इस तरीके से देखिए वो अब अंग्रेज़ों के खिलाफ के सारे राजा भारत के लड़ने लग गए थे। और eighty, eighty years old Kunwar Singh, 80 साल के बिहार के कुंवर सिंह की कलाई में गोली लगी और वे हे माँ गंगे, हे माँ गंगे कहते हुए उसकी गोद में ही समा गए। Mother Ganga, this is my last offering to you, ये आपको मेरी आखिरी भेंट है। इस तरीके से आपको ये चैप्टर क्लियर हो गया। ये थोड़ा इतिहास से रिलेटेड चैप्टर है, हो सकता है अब आपको चैप्टर पूरा अच्छे से क्लियर हो गया होगा। नहीं समझ में आए तो प्लीज़ आप इसको दोबारा से पढ़िए।